Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे जनरल नॉलेज के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी स्टूडेंट के लिए ध्यान से सुनिए। जनवरी से दिसंबर 2021 तक का पूरा कंप्लीट करंट अफेयर्स का पीडीएफ आपको मिल रहा है। 700 वन लाइनर क्वेश्चन है, 400 एमसीक्यू दिए गए हैं, टोटल ग्यारह सौ क्वेश्चन है। इसमें साल भर का करंट अफेयर्स पीडीएफ है। अभी आपको ऑफर प्राइस में मात्र इक्कीस रुपये में मिल रहा है। इसका रेट बहुत जल्द डबल हो जाएगा, इसलिए इसको परचेज़ कर लें। परचेज़ करने का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जरूर चेक करें। railway group d ssc सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण पीडीएफ है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन पता है तो आप हमारे साथ इसको मॉक टेस्ट की तरह सॉल्व जरूर करें। अगर नहीं आता है तो पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पहला क्वेश्चन है, मायोपिया का अर्थ क्या होता है? आपको बताना है मायोपिया का अर्थ क्या होता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, निकट दृष्टि दोष। तो आपको बता दें साथियों कि मायोपिया, जिसे निकट दर्शिता भी कहा जाता है, 40 वर्ष से कम आयु के लोगों में खराब दृष्टि का सबसे आम कारण है। हाल के वर्षों में इसकी व्यापकता खतरनाक तौर से बढ़ रही है। विश्व स्तर पर शोध से पता चलता है कि वर्ष 2000 में दुनिया की लगभग 25% आबादी निकटदर्शिता थी, लेकिन वर्ष 2050 तक की उम्मीद है कि विश्व भर में लगभग जनसंख्या के आधे लोग मायोपिया से ग्रस्त होंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा है हमारा, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम धर्मचक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? इसका चार ऑप्शन है, आपको आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। आप मेरे साथ जरूर सॉल्व करिए, आप देखिए कि आप में से 30 में से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन भी बिल्कुल सही है, सारनाथ में। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्मचक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? सारनाथ में। ये क्वेश्चन आपके ssc रेलवे एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। सारनाथ काशी अथवा वाराणसी से 10 किलोमीटर दूर पूर्वोत्तर में स्थित प्रमुख बौद्ध तीर्थ स्थल है। तो दोस्तों आपको बता दें कि ज्ञान प्राप्ति के पश्चात भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश यहीं दिया था, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन का नाम दिया जाता है, और जो बौद्ध मत के प्रचार प्रसार का आरंभ था ये। हमारा अगला प्रश्न देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? आपको बताना है ज्ञानपीठ पुरस्कार है किस क्षेत्र में दिया जाता है। साहित्य, कला, फिल्म, विज्ञान। चार ऑप्शन दिए गए हैं, मेरे साथ जरूर सॉल्व करिए। तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। साथियों आपको देखिए डिटेल में बता दूं, ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है ये। भारत का कोई भी नागरिक जो आठवीं अनुसूची में बताई गई 22 भाषाओं में किसी भाषा में लिखता हो इस पुरस्कार के योग्य है। पुरस्कार में 11 लाख रुपए की धनराशि, प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा दी जाती है। तो यहाँ पर अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है तो ये भी आपको नोट कर लेना है। और 22 भाषाओं में दिया जाता है और ये साहित्य का सर्वोच्च पुरस्कार है, ज्ञानपीठ पुरस्कार। क्वेश्चन नंबर फोर है, विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस कमेंट बॉक्स में बताइए, चार ऑप्शन दिए गए हैं। मेरे साथ सॉल्व जरूर करिए आप लोग, कमेंट करते चलिए दोस्तों। और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें हमें मोटिवेट करने के लिए। बिल्कुल सही ऑप्शन भी सात अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है दोस्तों। देखिए डिटेल देख लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य दिवस हर वर्ष सात अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की पहली स्वास्थ्य सभा में उन्नीस सौ अड़तालीस में विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाने का निर्णय लिया गया। इसे पहली बार 1950 में मनाया गया था। यह डब्ल्यू एच ओ द्वारा घोषित ग्यारह आधिकारिक वैश्विक स्वास्थ्य अभियानों में से एक है। विश्व दिवस स्वास्थ्य दिवस आपको बता दें कि 2021 की जो थीम थी वो थी एक निष्पक्ष स्वस्थ दुनिया का निर्माण। 2020 की थीम थी support support change and me midwives, ठीक है, सपोर्ट नर्सेस एंड मिडवाइफ्स, ये इसकी थीम थी। क्वेश्चन नंबर पांचवा हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप लोग जरूर बताएंगे। भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? ऑप्शन बी भाखड़ा नांगल परियोजना भारत की सबसे बड़ी। यह राजस्थान, पंजाब और हरियाणा की संयुक्त परियोजना है। इसमें राजस्थान की हिस्सेदारी पंद्रह दशमलव दो परसेंट है। भाखड़ा नांगल परियोजना पंजाब में सतलुज नदी पर स्थित भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। तो भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है दोस्तों? भाखड़ा नांगल परियोजना। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सनशाइन विटामिन क्या है? सनशाइन विटामिन क्या है? तो यह है विटामिन डी, ठीक है, जो सूर्य के प्रकाश से मिलता है विटामिन डी। विटामिन डी शरीर को हेल्दी रखने, इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी तत्व माना जाता है, जिसका सबसे बड़ा स्रोत सूरज की रोशनी यानी सनशाइन विटामिन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए साथियों, आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जनरल साइंस किसी भी एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण जो है एक सेक्शन होता है। चाहे आप रेलवे का एग्जाम देख लें, ssc के एग्जाम देख लें, कोई भी प्रतियोगी परीक्षा देख लें, उसमें से काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। और आपके लिए जनरल साइंस याद करना इतना आसान नहीं है। तो हम आपके लिए लेकर आए हैं पाँच हज़ार बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन बैंक, पाँच हज़ार क्वेश्चन बैंक, पंद्रह सौ प्लस एम सी क्यू पूरे डिटेल के साथ में दिए गए हैं। Railway group D, SSC, PSC, police teacher exam सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण ई बुक है। जितने भी एग्जाम होते हैं उनमें हर एग्जाम में जनरल साइंस जरूर पूछा जाता है। तो आपको पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चन बैंक, पंद्रह सौ एम सी क्यू डिटेल के साथ में पूरा प्रैक्टिस करने के लिए कितने का होगा ये? आप सोच रहे होंगे सौ रुपये का होगा, दो सौ रुपये का होगा, बिल्कुल नहीं, ये मात्र उनतीस रुपये की ये पीडीएफ है। इस पीडीएफ को आप ज़रूर परचेस करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। काफ़ी स्टूडेंट ने इसको परचेस किया है और काफ़ी फ़ायदा हो रहा है, तो आप ज़रूर परचेस करें। क्वेश्चन नंबर सेवन है, गोगक जलप्रपात यानी वाटरफॉल किस जिले में स्थित है? ये ये स्थित है कहाँ पर? बेलगांव में स्थित है गोगक वाटरफॉल। गोगक जलप्रपात दक्षिण भारत का एक जलप्रपात है। यह पश्चिमी घाट की पर्वतमाला में आता है, जो कर्नाटक राज्य के बेलगाम नामक शहर में घाट प्रभा नदी के समीप स्थित है। क्वेश्चन नंबर आठवां है हमारा, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शन आपके सामने, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. देखिए सारे सारे ऑप्शन काफ़ी जो है मिलते जुलते हैं, तो आपको बताना है और सॉल्व जरूर करना है हमारे साथ में। इसका सही जवाब क्या आएगा साथियों? बिल्कुल सही, vitamin C. Question number ninth है हमारा, किस देश को पहले निप्पन के नाम से जाना जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चीन, अमेरिका, थाईलैंड या जापान? सही जवाब हो जाएगा इसका, जापान को पहले निप्पन के नाम से जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर दसवां है, केचुए में कितनी आंखें होती हैं? केचुए में कितनी आंखें होती हैं? सही जवाब हो जाएगा, कोई नेत्र नहीं होता केचुए में। केचुए के तो ना कान होते हैं ना ही आंखें होती हैं, ठीक है। ये देखिए फोटो में आप केचुओं को, ये इसका ब्रेन है, ठीक है, ये माउथ है उसका, ये हार्ट है, क्रॉप है, गिजार्ड है, ठीक है, ये सब देख सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, काला शीशा किसे कहा जाता है? काला शीशा किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है ग्रेफाइट को काला शीशा कहा जाता है। ग्रेफाइट को काला शीशा तथा प्लगबो भी कहा जाता है। ग्रेफाइट कार्बन का खनिज है। एक आपको बता दें, ग्रेफाइट की रासायनिक प्रकृति सन सत्रह सौ उन्यासी में डब्ल्यू शोले ने ईजाद की और इसका नामकरण सत्रह सौ नवासी में ए जी वर्नर ने किया। ग्रेफाइट शब्द ग्रीक शब्द के ग्रेफी से लिया गया है, जिसका अर्थ क्या है? मैं लिखता हूँ। कायांतरित शैलों में मिलने वाली कार्बनिक संरचना में ग्रेफाइट की प्राप्ति होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको आंसर जरूर बताना है। क्या आप लोग सॉल्व कर रहे हैं मेरे साथ? सॉल्व जरूर करते चलिए और बताइए आप तीस में से कितने क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। भारत संविधान में किस भाग में मूल कर्तव्य का वर्णन किया गया है? भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य का वर्णन किया गया है? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, फटाफट से कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन डी भाग चार का में भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। ये क्वेश्चन ssc railway एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। अगला प्रश्न हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन थर्टीन है, उजला सोना किस किसको कहते हैं? उजला सोना कहलाता है, ऑप्शन है, ऑप्शन ए कोयला, बी चाय, ऑप्शन सी कपास, ऑप्शन डी पेट्रोल।
बिल्कुल बढ़िया, ऑप्शन सी कपास हो जाएगा। तो खरीफ की नकदी फसल कपास है। यह लवण सहनशील होने के कारण कमजोर भूमि में सफलतापूर्वक उगाई जा सकती है। कम लागत में ज़्यादा आमदनी देने के कारण इसे सफ़ेद सोना भी कहकर पुकारते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है हमारा, भारतीय संविधान भारतीय संविधान संशोधन का संबंध संविधान किस भाग से है? संविधान संशोधन का संबंध संविधान के किस भाग से है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं साथियों, आपको सही उत्तर बताना है कमेंट बॉक्स में और देखना है तो आपका ये मॉक टेस्ट कैसे रहता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। काफ़ी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही होगा, कुछ बच्चों का गलत होगा। तो भाग बीस, संविधान संशोधन का संबंध संविधान के किस भाग से है? भाग बीस से है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, देखिए, मछली के हृदय में कितने प्रतिशत प्रकोष्ठ होते हैं? मछली के हृदय में कितने परसेंट प्रकोष्ठ होते हैं? तो ऑप्शन आपके सामने है, इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए दो। तो मनुष्य के हृदय में दो कक्ष होते हैं, सॉरी मछली के हृदय में दो कक्ष होते हैं। मछली एक अलिंद और एक निलय से बने दो प्रकोष्ठी अंग वाले विशुद्ध हृदय के सरलतम रूप से युक्त होती है। फोटो में आप देख लीजिए ये। क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्तों, हैजा रोग किसके कारण होता है? हैजा रोग ये किसके कारण होता है? ऑप्शन आपके सामने दिए गए, विषाणु, जीवाणु, प्रोटोजोआ या फंगस। सही जवाब हो जाएगा जीवाणु। हैजा रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण। तो विसूचिका या आम बोलचाल में हैवा, हैजा, जिसे एशियाई महामारी के रूप में जाना जाता है, एक संक्रामक आंत्रशोथ है जो वाइब्रिया कॉलेरी नामक जीवाणु के एंटेरोटॉक्सिन उत्पन्न करने वाले उत्पादों के कारण होता है। मनुष्य में इसका संचरण इस जीवाणु द्वारा दूषित भोजन या पानी को ग्रहण करने के माध्यम से होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, जोजिला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है, बताइए जल्दी से। सही जवाब हो जाएगा जम्मू कश्मीर में स्थित है ये। तो ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में सोनमार्ग के समीप स्थित है। यह तीन हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस मीटर ऊंचाई पर स्थित है। यह दर्रा लद्दाख और कश्मीर को जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? गोल्फ से संबंधित है Prince of Wales cup. Sports का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। तो Prince of Wales cup golf से जुड़ा है। अन्य खेलों से संबंधित कुछ कप हैं दोस्तों। हॉकी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। मुरुगप्पा गोल्ड कप किससे संबंधित है? हॉकी से। महाराजा रणजीत सिंह गोल्ड कप ये हॉकी से। सीके नायडू ट्रॉफी और देवधर ट्रॉफी ये किससे रिलेटेड है? क्रिकेट से। सीके नायडू ट्रॉफी और देवधर ट्रॉफी एग्जाम में सीधे सीधे प्रश्न बनता है। डूरंड कप और डीसीएस ट्रॉफी ये फुटबॉल संबंधित है। Bombay gold cup, Beaton cup ये गोल्फ से संबंधित है।
हमारा अगला प्रश्न है, भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है दोस्तों, कमेंट में जरूर बताएं आप लोग। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। बहुत बढ़िया, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, अटॉर्नी जनरल जो है भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। तो अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल 30 जून 2017 से अभी तक है। भारत के अटॉर्नी जनरल को संविधान की धारा छिहत्तर एक के तहत भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है और वह दोस्तों राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है। इसे देश का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी भी कहा जाता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले सर्वोच्च कानूनी अधिकारी किसको कहा जाता है, तो ये कहा जाता है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को। ठीक है, चलिए, तो के के वेणुगोपाल है वर्तमान में, ये फोटो हम देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो ये है दोस्तों गोविंद बल्लभ पंत सागर जो है भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। ये गोविंद बल्लभ पंत सागर सोनभद्र जिले के पिपरी नामक स्थान पर निर्मित है। यह करीब 70 वर्ग मील में फैला हुआ है। यह भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 21 है, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में किनके बीच हुआ था? हल्दी घाटी का युद्ध यह हुआ था अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में किनके बीच हुआ था? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। तो 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को मेवाड़ के महाराणा प्रताप का समर्थन करने वाले घुड़सवारों और धनुर्धारियों और मुगल सम्राट अकबर की सेना के बीच लड़ा गया, जिसका नेतृत्व आमेर के राजा मान सिंह प्रथम ने किया था। क्वेश्चन नंबर 22 है, इंडिका किसकी रचना है? रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। कौटिल्य, मेगास्थनीज, विशाखादत्त, चंद्रगुप्त मौर्य। बताएंगे जल्दी से कमेंट बॉक्स में। इंडिका किसकी रचना है? यह है मेगास्थनीज की। सही जवाब हो जाएगा मेगास्थनीज। क्वेश्चन नंबर 23 है दोस्तों, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? उत्तर आपको बताना है, लुई पाश्चर ने की थी रेबीज के टीके की खोज। रेबीज भी एक ऐसी बीमारी है जिसका संक्रमण जानलेवा होता है। प्रसिद्ध फ्रेंच वैज्ञानिक लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके का सफल परीक्षण किया। उनकी इस खोज ने मेडिकल की दुनिया में क्रांति ला दी और मानवता को एक बड़े संकट से बचा लिया। रेबीज कुत्ते के काटने से होता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। ये हैं लुइस पाश्चर। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। लाख बख्श किसे कहा जाता है? लाख बख्श किसे कहा जाता है? ऑप्शन दिए गए हैं, कमेंट बॉक्स में बताएंगे। सही जवाब हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श कहा जाता है। किसको? कुतुबुद्दीन ऐबक को। कुतुबुद्दीन ऐबक को बड़े पैमाने पर दान देने के कारण लाख बख्श या लाखों के दाता की उपाधि दी गई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली के सल्तनत के पहले सुल्तान और गुलाम वंश राजवंश के संस्थापक थे। कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी का गुलाम था, ये क्वेश्चन एग्जाम में बनता है।
क्वेश्चन नंबर 25 है हमारा, शरीर में आयरन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? आयरन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? सही जवाब हो जाएगा एनीमिया। आयरन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? एनीमिया होती है। तो यह वयस्कों में एनीमिया का सबसे आम कारण है। एनीमिया कमी से होने वाला एनीमिया एक प्रकार का एनीमिया जो शरीर में आयरन के निम्न स्तर के कारण होता है। सामान्य कारणों में रक्त की कमी, गर्भावस्था और कम आयरन वाला आहार शामिल है। इसकी कमी से एनीमिया होता है। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक रुपए के नोट पर किसके साइन यानी हस्ताक्षर होते हैं? वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री, राज्यपाल या वित्त सचिव। कमेंट बॉक्स में बताएंगे आप लोग एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं। वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं एक रुपए के नोट पर। तो एक रुपए का नोट को रिजर्व बैंक की ओर से जारी नहीं किया जाता, बल्कि इस नोट को भारत सरकार के द्वारा जारी किया जाता है। इसके अलावा इस नोट के ऊपर वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है, जबकि बाकी सभी नोट पर रिजर्व बैंक के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है। ये देखिए आप एक रुपए का नोट, यहाँ पर देखिए ये साइन आप वित्त सचिव का है, ठीक है। ये भारत सरकार, ये देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा ये एक रुपए का नोट जारी किया जाता है, ठीक है। अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर किस राज्य में स्थित है? अगला प्रश्न है हमारा, अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर किस राज्य में स्थित है? इसका सही जवाब हो जाएगा कर्नाटक में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो अलमाटी बांध परियोजना उत्तरी कर्नाटक में कृष्णा नदी पर स्थित है। यह परियोजना 2005 में बनकर तैयार हुई थी। क्वेश्चन नंबर 28 है हमारा, सुएज नहर का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था, यानी कि नेशनलाइजेशन इसका कब किया गया था? यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। उत्तर हो जाएगा 1956 में सुएज नहर का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो साल अठारह सौ अंठावन में एक चीनी कंपनी, एक सॉरी एक कंपनी की स्थापना की गई जिसका नाम universal Suez ship canal company था। इस कंपनी को निन्यानवे साल के लिए नहर के निर्माण और संचालन का काम सौंपा गया। यह नहर अठारह सौ उनहत्तर में बनकर तैयार हुई। इसे अंतर्राष्ट्रीय यातायात के लिए खोल दिया गया। उन्नीस सौ छप्पन में मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल नासिर ने सुएज नहर का राष्ट्रीयकरण कर दिया था। किसने किया था? अब्दुल नासिर ने मिस्र के राष्ट्रपति थे। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर 29 हमारा, भारतीय रिजर्व बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई के अंदर स्थित है भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय। तो आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है। स्थापना 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत की गई थी। आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? ये क्वेश्चन एग्जाम में बन जाए तो श्री शक्तिकांत दास है, 25वें नंबर के क्रम याद रखेंगे। आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? सर ओसबॉर्न स्मिथ थे आरबीआई के पहले गवर्नर। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? सी डी देशमुख थे आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 30 है, प्रतिरोध एक एसआई मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? चारों ऑप्शन दिए गए हैं। तीसवां क्वेश्चन है, आप अभी तक कितने क्वेश्चन सही कर पाए हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ओम जो है प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है। प्रतिरोध एक विद्युत परिपथ में विद्युत धारा के विरोध की माप है। प्रतिरोध में को ओम में मापा जाता है, जिसका प्रतीक ग्रीक अक्षर का ओमेगा होता है।
ठीक है, तो टोटल थर्टी क्वेश्चन मैंने आपको कराया है, तो आपने थर्टी में से कितने क्वेश्चन सही किए, पच्चीस किए, छब्बीस किए, बीस किए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे आप लोग। ठीक है, वीडियो कैसा लगा और आप चाहते हैं कि ऐसी सीरीज में तीस क्वेश्चन की हर एग्जाम के लिए कंटिन्यू रखूं, कमेंट करके बताइए कि आपको कंटिन्यू करना है या नहीं है। और वीडियो प्लीज़ लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए और वीडियो को शेयर जरूर करेंगे। और पीडीएफ आपने ईयरली अगर नहीं खरीदे तो जल्दी से परचेज़ कर लें, इक्कीस रुपये कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें तो इक्कीस रुपये आप लगा सकते हैं। पूरा इसमें एक साल का करंट अफेयर्स दिया गया है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, तुरंत जाके परचेस कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना स्वस्थ ध्यान रखें, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए प्यारे बच्चों। जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye.